हेलो माय डियर फ्रेंड, कैसे हैं आप? उम्मीद आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉमन प्रॉब्लम के बारे में जो हम मैक्सिमम agents को आ रही है, जो chamet application में एजेंट हैं जिनको मैक्सिमम को ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, पेड पार्टली। ये हमें कब देखने को मिलता है? जब हमारी सेटलमेंट हो जाती है तो मंडे को हमें ये देखने को मिलता है कि हमारा जो कुछ पैसा है उसमें से कुछ परसेंट हमारा कट गया है। अगर मंडे नहीं देखने को मिलता तो वेडनेसडे को इवनिंग में हमें ये सब देखने को मिल जाता है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पर एक ये सब एजेंट है जिनका थर्टी डॉलर यहाँ पे कटा है, उसके बाद दूसरी होस्ट के पास से यहाँ पर कटा है उन्नीस डॉलर, फिर बारह डॉलर और इक्कीस डॉलर, यानी कि काफ़ी बड़ा अमाउंट उनका वीकली यहाँ पर कट गया है। ये आप सभी के साथ भी हुआ होगा, लेकिन इसका रीज़न क्या होता है? इसका रीज़न होता है जब हम कोई भी गिफ्टिंग करते हैं अपनी होस्ट को, तो गिफ्टिंग के टाइम पे हम क्या करते हैं, या तो किसी अननोन से गिफ्टिंग कराते हैं और उसके साथ डील करते हैं कि हम आपको फिफ्टी परसेंट आपको पे कर देंगे, फिफ्टी हम रख लेंगे, और उन्होंने काफ़ी ज़्यादा डायमंड्स अर्न किए होते हैं। उनके अपने तरीके हैं डायमंड अर्निंग के, वो मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगा। लेकिन हमें जो हम एजेंट हैं, जो भी यहाँ पर सब एजेंट है या एजेंट है chamet application में, चाहे वो गर्ल है या फिर वो बॉय है, तो उन्हें कैसे ध्यान रखना है और इस चीज़ को कैसे बचाना है। तो उन्हें ध्यान रखना है कि जिस भी आईडी से गिफ्टिंग हुई है दोस्तों, जिस भी आईडी से गिफ्टिंग हुई होगी, जैसे कि मैं व्यू मोर पे क्लिक करूँगा तो मुझे ये आईडीज़ दिखी हैं, तो इन आईडीज़ के ऊपर फेस वेरीफाई होना चाहिए और फ़ोन नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए एप्लीकेशन के ऊपर। ये दो चीज़ें अगर हो जाती हैं तो ये आईडी से फिर पैसा ये वापस रिफंड नहीं होता है। दूसरे केस में क्या होता है दोस्तों, जो यहाँ पर ये एजेंट, ये यूज़र हैं, ये क्या करेंगे, आपको पहले तो गिफ्टिंग करेंगे और फिर कंपनी को मेल डाल देंगे कि हमारी जो गिफ्टिंग है वो गलत तरीके से हमारी आईडी को हैक करके की गई है, तो कंपनी इनकी जितनी भी गिफ्टिंग है वो इनको रिफ़ंड कर देगी। लेकिन वो रिफ़ंड उसी केस में करेगी दोस्तों जब ये इनबॉक्स में गिफ्टिंग करेंगे। इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, जब आपकी होस्ट को इनबॉक्स में गिफ्टिंग की जाएगी ये तभी रिफ़ंड होती है। अगर वो लाइव स्ट्रीम में रहती है और उसको वहाँ पर गिफ्टिंग करी जाती है एक फेस रजिस्टर्ड आईडी से, तो वो रिफ़ंड नहीं होती और उसको पूरा पैसा वहाँ पर मिलता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये पेड है और इसका कोई भी रीज़न यहाँ पर नहीं है। तो आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना है और इस होने वाले लॉस से आपको बचना है। तो उम्मीद है आप सभी agents को यहाँ पर देखकर काफ़ी हेल्प मिली होगी कि उन्हें क्या-क्या स्ट्रेटेजी या क्या तरीका यूज़ करना है इस लॉस से बचने के लिए। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको काफ़ी हेल्प मिलती रहे, आप अपनी agency को अच्छे से रन करते रहें। अगर अभी तक agency नहीं बनाई है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, वहाँ से आप अपनी खुद की agency बना सकते हैं और मुझे वहाँ पर मैसेज भी कर सकते हैं। Thank you very much.